Hello everyone, welcome back to Mumma Bacha Talks. आज हम फर्स्ट क्लास EVS chapter 2 का our sense organs topic देखेंगे। वैसे तो ये टॉपिक UKG एंड क्लास 2 में भी रहता है, बट इसे हम आज फुल डिटेल में देखेंगे कि किस तरह से हमें बच्चों को एक्सप्लेन करना है और इससे रिलेटेड क्या-क्या क्वेश्चन आंसर्स बन सकते हैं। इसमें हम सारे फिल इन the blank, सारे क्वेश्चन आंसर को कवर करने वाले हैं। तो सबसे पहले तो हम, हमें बच्चे को Sense Organs के बारे में बताना होगा कि Sense Organs क्या होते हैं। Parts of the body use to tell us about our surroundings, मतलब बॉडी के वो पार्ट्स जो हमारे आसपास जो भी हो रहा है उनके बारे में हमें इंफॉर्मेशन देते हैं, उनके बारे में हमें बताते हैं। जैसे आसपास हमें क्या दिखाई दे रहा है, पेड़ पौधे दिखाई दे रहे हैं, एनिमल्स दिखाई दे रहे हैं, बर्ड्स दिखाई दे रहे हैं, या फिर हमें कुछ लाउड म्यूज़िक सुनाई दे रहा है, हमारे घर के सामने से कुछ लाउड स्पीकर निकल रहा है, या फिर हमें, अ, बहुत गर्मी फील हो रही है, ठंडी फील हो रही है, या फिर हमें गंदी स्मेल आ रही है, या फिर कुछ बहुत अच्छी खुशबू आ रही है। तो ये सब कुछ बॉडी के कुछ पार्ट्स होते हैं जो हमें बताते हैं, यही Sense Organs कहलाते हैं। अब बच्चों को इतने अच्छे से एक्सप्लेन कीजिए कि उन्हें कुछ भी चीज़ रटने की ज़रूरत ना पड़े, वो समझ जाए। अब We have 5 organs that help us to see, hear, smell, taste and feel the things that are around us. मतलब हमारे 5 sense organs होते हैं जो कि हमारे आसपास क्या हो रहा है उसको देखने, सुनने, स्मेल करने, टेस्ट करने, फील करने के लिए यूज़ होते हैं। सबसे पहले है eyes. We see with our eyes. हम हमारी आँखों से देखते हैं। We have 2 eyes. हमारी कितनी आइज़ होती है? 2 आइज़ होती है। ओके, कुछ भी देखने के लिए, इतनी सुंदर सुंदर चीज़ें, सुंदर सुंदर नेचर को देखने के लिए आइज़ की ज़रूरत होती है। Now second sense organ is nose. We smell with our nose. हम हमारी नाक से स्मेल करते हैं कि कुछ अच्छी खुशबू आ रही है या फिर कुछ गंदी बदबू आ रही है। We have 1 nose. हमारी कितनी नाक होती है बच्चों? 1 नाक होती है। We have 1 nose. Now third sense organ is tongue. We taste with our tongue. Tongue मतलब जीभ। हम हमारी जीभ से टेस्ट करते हैं, स्वाद लेते हैं। We have 1 tongue. Fourth sense organ is ears. We hear with our ears. हम हमारे कानों से सुनते हैं। अगर हमसे कोई बात कर रहा है तो हमारे कानों से ही हम उसकी बात सुन पाते हैं ना। टीवी में हम कार्टून देख रहे हैं तो हमें सुनाई देता है तो वो ईयर से ही सुनाई देता है। स्किन, फिफ्थ सेंस ऑर्गन है skin. We feel with our skin. Skin से हम चीज़ों को फील करते हैं। अगर हमने गरम-गरम वाटर को हाथ लगा दिया है या फिर एकदम बर्फ़ को हाथ लगाया है तो ये सारी फीलिंग्स किससे होती है? स्किन से। कुछ चीज़ जैसे कि पत्थर है तो वो बहुत हार्ड है, या फिर टेडी बियर है वो बहुत सॉफ्ट है, तो ये सारी चीज़ें कौन बताती है? स्किन बताती है। ओके, तो स्किन से हम क्या करते हैं? फील करते हैं।
अब हम वर्कशीट देखते हैं कि किस तरह से बच्चों से एग्जाम्स में क्वेश्चन आंसर पूछे जाते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है टिक द करेक्ट आंसर्स। यहाँ पे, अ, टू ऑप्शन में से जो भी करेक्ट ऑप्शन है उसके ऊपर बच्चों को टिक करना है। वी सी विथ our, हम किससे देखते हैं? तो we see with our eyes, हम हमारी आईज से देखते हैं। We have five sense organs. We smell with our nose, किससे स्मेल करते हैं हम? नोज से करते हैं। We walk with our legs, हम किसके थ्रू वॉक करते हैं, किससे चलते हैं? लेग से चलते हैं। We hold things with our hands, हम चीज़ों को किससे पकड़ते हैं? हमारे हाथों से पकड़ते हैं ना। Now match the pictures with correct senses. यहाँ पे जो ये पिक्चर्स है इनको करेक्ट सेंसेस से मैच करना है। फर्स्ट है आइज, तो आइज से हम क्या करेंगे? टेलीविज़न देखेंगे, तो इससे मैच करेंगे। Now nose, nose से क्या करेंगे हम? फ्लावर्स की स्मेल लेंगे ना, तो फ्लावर से मैच कर देंगे। नाउ टंग, टंग से क्या करेंगे? Ice cream, yummy yummy ice cream को टेस्ट करेंगे। Now year, year से क्या करेंगे? हमें साउंड सुनाई देगा लाउड स्पीकर का, तो लाउड स्पीकर से इसको हम क्या कर देंगे? मैच कर देंगे। Now hand, माफ़ कीजिएगा मैं अच्छी ड्राइंग नहीं बना पाई। हैंड, हैंड मतलब स्किन, स्किन से क्या करेंगे हम? बेड, बेड को टच करके फील करेंगे कि हार्ड है कि सॉफ्ट है, तो यहाँ पे क्या होगा? Skin. Now fill in the blanks. I see with my, मैं किसके थ्रू देखूंगा? किससे देखते हो आप? Eyes. I see with my eyes, मैं मेरी आईज से देखता हूँ। I hear with my ears, मैं मेरे कानों से सुनता हूँ। I smell with my nose, मैं किससे स्मेल करता हूँ? नोज से करता हूँ। आगे बढ़ने से पहले मेरी आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है, प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, मुझे सपोर्ट कीजिए और चैनल पे पहली बार आए तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए। I touch things with my hands, मैं चीज़ों को कैसे टच करता हूँ? हैंड से टच करता हूँ ना। I feel with my skin, चीज़ गर्म है कि कूल है, किससे फील होता है? स्किन से। I taste with my tongue, मैं जीभ से स्वाद लेता हूँ। I have two hands, कितने हैंड्स है मेरे पास? टू हैंड्स है। I have two legs, कितने लेग्स होते हैं? Two legs. I have one nose, कितनी नोज है मेरे पास? One nose. I have two eyes. I have two ears, कितने ईयर्स होते हैं? Two ears. I have one tongue, कितनी टंग है हमारे पास? One tongue. I taste honey with my, hmm, बोलो बोलो, टंग। हम हनी को किससे टेस्ट करते हैं? टंग से टेस्ट करते हैं ना, मीठा मीठा honey. Now Tick the correct answers. यहाँ पे क्वेश्चन है और उसके ऑप्शंस दिए गए हैं, जो भी करेक्ट आंसर है उसके ऊपर आपको टिक करना है। How many senses organs do we have? हमारी बॉडी में कितने Sense Organs होते हैं? फाइव। फाइव Sense Organs होते हैं ना हमारी बॉडी में। Now which sense organ tells us that door bell is ringing? कौन सा सेंस ऑर्गन हमें बताता है कि डोर बेल रिंगिंग हो रही है, मतलब डोर पे जो बेल लगी है वो बज रही, तो हम कानों से ही सुन पाएंगे ना, तो कौन सा सेंस ऑर्गन बताएगा हमें? Ear. Now which sense organ tells us that cactus is sharp? कौन सा सेंस ऑर्गन हमें बताएगा कि जो कैक्टस प्लांट होता है वो शार्प होता है? शार्प मतलब बहुत नुकीला होता है, चुभ जाता है हमें, बहुत तेज होता है। तो स्किन बताएगी, स्किन फील करती है ना, तो कौन सा सेंस ऑर्गन है? स्किन। मतलब हमें कौन सा शार्प लग रहा है, सॉफ्ट लग रहा है, हार्ड लग रहा है, ये सब स्किन फील करती है। Which sense organ tells us that lemon is sour? मतलब कौन सा, अ, सेंस ऑर्गन हमें बताएगा कि नींबू खट्टा होता है, तो हम टंग से ही टेस्ट करके बता पाएंगे ना। Our both hands have, कितनी हमारे दोनों हाथों में कितनी फिंगर्स होती है? टेन फिंगर्स। ठीक है, काउंट करो तो चलो बच्चों, ten fingers. Which sense organ tells us that the table is brown? कौन सा सेंस ऑर्गन हमें बताएगा कि टेबल ब्राउन है? तो आइस हमें बताएगी, हम आइस से देख के ही पता कर पाएंगे कि उसका कलर ब्राउन है या कुछ और है। Okay, which sense organ tells us that the rose has a nice smell? कौन सा सेंस ऑर्गन हमें बताता है कि रोज़ की बहुत अच्छी स्मेल होती है? नोज। नोज से स्मेल करते हैं ना हम। Next question is write the correct sense organ name. यहाँ पे कुछ, अ, सेंटेंस लिखे हैं, आपको पढ़ के उसके सेंस ऑर्गन का नाम लिखना है। जैसे कि स्वीट टेस्ट, तो हम किससे टेस्ट करेंगे? टंग से करेंगे कि टेस्ट स्वीट है या कैसा है, तो टंग। बैड स्मेल, हमें बुरी बदबू आ रही तो नोज, नोज से स्मेल करते हैं ना हम। सॉफ्ट टेडी बियर, तो टेडी बियर सॉफ्ट है या हार्ड है, तो किससे फील करेंगे? स्किन से, तो क्या आएगा? स्किन। हार्श साउंड, साउंड हमारे कानों में चुभ रहा है और तो हम किससे पता करेंगे? ईयर। Now television, television हम कैसे वॉच करेंगे? आईज से वॉच करेंगे। ओके, तो आप बच्चों से इस तरह की भी एक्टिविटी करवाइए। Now tick the right statements. यहाँ पे आपको स्टेटमेंट राइट या रॉन्ग है ये बताना है। फर्स्ट स्टेटमेंट है if your eyes are close you can taste but can't see. मतलब अगर तुम्हारी आंखें बंद है तो तुम टेस्ट कर सकते हो बट तुम देख नहीं सकते हो। तो सही है, अगर हमारी आईज बंद होगी तो हम कैसे देख सकते हैं? टेस्ट तो कर सकते हैं।
If your nose is blocked you can't smell but you can hear. अगर तुम्हारी नाक बंद है तो तुम स्मेल तो नहीं कर सकते हो, बस सुन सकते हो। तो ये स्टेटमेंट भी सही है, क्योंकि अगर नाक बंद है तो हम स्मेल थोड़ी ना कर पाएंगे, बट हम सुन तो पाएंगे ना, हमारे ईयर तो ओपन है। If someone shouts near you, you will close your eyes because you do not want to listen to him her. मतलब अगर आपके पास खड़े होके कोई शाउटिंग कर रहा है, चिल्ला रहा है, तो तुम अपनी आंखें बंद कर लोगे क्योंकि तुम उसको सुनना नहीं चाहते हो। तो ये स्टेटमेंट तो गलत है ना। अगर कोई चिल्ला रहा है तो हम हमारे ईयर्स को बंद कर लेंगे, हमें उसको नहीं सुनना है तो आइज़ बंद कर लेंगे तो हमको दिखेगा ही नहीं। तो ये स्टेटमेंट गलत है। Your skin tells whether a medicine is bitter. मतलब आपकी स्किन बताती है कि मेडिसिन बिटर है कि कैसी है। तो ये स्टेटमेंट भी गलत है, ये तो टंग बताती है। ओके, तो ये स्टेटमेंट गलत है, स्किन से तो हम फील कर पाते हैं। Skin is the largest organ in our body. मतलब स्किन हमारी बॉडी का सबसे लंबा, आकार में सबसे बड़ा ऑर्गन है। तो हाँ, हेड से लेके टो तक स्किन ही तो है जो हमें फील करवाती है, हॉट कूल, जिस जिससे हमें सर्दी गर्मी सब कुछ फील होती है। तो ये स्टेटमेंट करेक्ट है। तो आज हमने our sense organs को फुल डिटेल में देखा है कि किसे sense organs कहते हैं, उससे रिलेटेड हमने जितने भी पॉसिबल क्वेश्चन आंसर्स थे वो भी हमने सॉल्व करके देख लिए। आप अपने बच्चों से इसकी जितनी ज़्यादा हो उतनी प्रैक्टिस करवाइए। अगर आपको ये वीडियो थोड़ा भी हेल्पफुल लगा है तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और पास में बने हुए बेल आइकन के बटन को भी क्लिक कीजिए।